कि हरे क्रिश्णा हरे क्रिश्णा हरे क्रिश्णा कि श्टार्ट करते हैं कि अगर बंद कर लेंगे तो ज्यादा वेटर रहेगा जो आफ-लाइन है तो यहां पर ही देख सकते हैं क्योंकि यह महाभारत का जो स्टोरी है व्यासमुनी ने बहुत ही अध्यान करने के बाद सारे क्रंतों को लिखने के बाद लिखा और इसी को आज मैं दिखाने वाला भी हूं क्योंकि कल बहुत से लोगों ने क्वेश्चन भी किया कि कैसे यह तो जितने भी यहां पर माता जी प्रभुजी लोग है इनसे रिक्वेश्ट है कि आप अपने मोबाइल को आफ रखें ठीक हैं आप डारेक्ट क्योंकि आप देखी रहें मेरे को तो मोबाइल में देखने की कोई जड़ते हैं और इससे भी क्या होगा कि जो बाकी बाहर के हैं वो भी आने पाएंगे तो करते हैं शिचिरादा गोविंजी को इस्मरा करते हुए शिन प्रभुपाजी को इस्मरा करते हुए ओम ज्यानति मिरांधस्य ज्यानांजना सलाक्या चक्षुरून मिलितम्येना तस्मै श्री गुरुवे नमा ओम विश्नुपादाय कृष्ण प्रिष्थाय भूतले शीमते भक्ति बेदांत स्वामी नितिनामिने नमस्ते सरस्वते देवि गौडवानी पचारिने निर्विसेस सुन्यवाधे पास्ष्थ देसतारिने हरी राम हरी राम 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 हरे रे ओम नमो भगवते वासुदेवाया ओम नमो भगवते वासुदेवाया ओम नमो भगवते वासुदेवाया नारायनम नमस्कृत्यम नरम्चेव नरोतमम देविं सरस्वतिम्व्यासं ततो जयमुदीडए हरे क्रिष्णा तो सभी का श्रीम भारत के दूसरे दिन में आज का जो हम शीम लेने वारे हैं अगर आ रही है तो आप ऐसे कर सकते हैं तो इससे मुझे पता चलेगा कि आवाज क्लियर है और कभी भी कुछ नेटवर्क या कुछ वोईस अन्क्लियर है तो आप हम इसा बोल सकते हों और एक और कोश्चन है कि जब भी आपको बीच में भी कभी कोई कोश्चन रहे तो आप कोश्चन टाइप कर सकते हों कि इससे की हमारे जो देख लेगी तो थोड़ा सा रिकाप कर देता हूं महाभरत कर देवन को फिर टू के जो जैसे जैसे दिन बढ़ते जाएगा वैसे वैसे बढ़ते जाएगा और इसलिए मैं रिक्वेश्ट करूंगा कि बहुत ध्यान से सुनिएगा और जो कोश्चन आ को चींडंग की लिएा को 9 लोगा और को यह कर सकते तो आम यह को च aur A जो कि यह को जरुरी है महाभारत को तो मैं आपको कूछ सेर करता हूं स्क्रीन Mmm ये हमारे मदवचारे ने, कल मैंने आपको महा भारत तात्पर निर्ने, आपको एक गरंत भी दिखाया था, तो उस गरंत के, ये महा भारत तात्पर निर्ने से श्लोक है, कल किसी ने पूछा कि महा भारत क्यों पढ़ना चाहिए, क्या है, व्यास मुनी जो कि हम देखे थे, प नारण ही यही था कल्यूग के जीवों के उपर उधार करने के लिए, उनके पिता परासर मुनी जो कि सक्ति के एक मात पुत्र रहते हैं, इसकी भी चर्चा करेंगे जब मार ढालते हैं विस्वा मित्र मुनी, ये वसिष्ट मुनी के पुत्र सक्ति, सक्ति के पुत्र हुए पर वियासर मुनी ने देखा कि ये बहुत ही सवभाग्य का या बहुत ही अच्छा मोर्त है, उस समय उन्होंने व्यास मुनी को प्रकट किया, साक्षा द्व्यास मुनी, व्यास मुनी प्रकट क्यों हुए थे, आप अगर श्लोग देखें, एक कमपोजीशन और माहा भारत, ये हमारे मदवचारे ने ले, इसको कमपाइल किया है, कहते हैं इसमें कि समस्त सास्त्रा और्थर निर्दाचनात मकम, सारे सास्तों का निर्देशन करने के लिए व्यास मुनी ने इस महा भारत सास्त की रचना की, और देखें क्या बोल रहे हैं, इस महा भारत को स्वैम ब्रह् अन्य दिवताओं ने वेद व्यास से स्वें सुना इन्हों ने सुना भगवान सिव प्रम्वा और सभी दिवताओं ने किस से सुना व्यासमनी से सुना इसकी इस पेशल नोट में हमारे वादी राज तिर्थ कहते हैं कि कल्युक के जीवों के लिए विशेश कर यह महा भारत ग्रंद की रचना की गई क्यूंकि इस महा भारत में आपको यह देखने को मिलेगा कि राजसु यक्ति जैसे कथाएगी कृष्ण का सबसे पहले अग्रपूजा तो इस महा भारत का मूल उद्देश क्या है कि भगवान के बारे में कि भगवान कैसे सर्वुत्तम हैं उस ची भगवान वासुदे वस्या केत यते अत्रसनातनां सही सत्तम तंचेवा रंपुन्यमेचा कि ग्रंद को पढ़ ले करके हम बड़े स्कॉलर बनना चाहते हैं कुछ हमारा उद्देश मता किसी को नुकसान पहुचाने के लिए तो इसलिए इसके उपर भी लिखा है व्यासमुनी ने यह आपका आधी पढ़व आपको स्लोक दिख़रा होगा यह आधी पढ़व के कोई भी हम तपस्या करते हैं या सादस्त्रों का अध्यन करते हैं किसी प्रकार का भी कुछ भी कारे करते हैं उसका भाव क्या होना चाहिए समाज के लिए अपने लिए और भगवान के तरब करीब जाने के लिए ना कि दूसरों के विपरीत यानि दूसरों को नीचा गिरा के लिए या किसी प्रकार का ऐसा असु दभाव नहीं रखना चाहिए कि जिससे हम तपस्या कर रहे हैं आके लिए व्यासमुनी ने क्यों लिखा और आपके प्रवुजी आपने यह स्लोक लिया ही क्यों क्यों कि इस महाभारत में आप देखोंगे बहुत से लोग बहुत तपस को से यह महाभारत में अआप देखोंगे ना के हमारे चीवन का था है यह हमको आज पास जो लोग दिखेंगे वो सारे ठोटर भारत में यह यहां पे भी लोग तपस्या करेंगे आप देखोंगे जरासन जैसा तपस्वी दुर्योधन जो कि दुर्वासा मुनी को मतभ़ इतना सुन्दर भोजन कराता है कि जिस दुर्वासा मुनी को भगवान कृष्ण प्रसंद नहीं कर पाए उसको दुड़ी उधन पसंद कर लिया लेकिन उद्देश क्या था तो इसलिए यहां पर व्यासमुनी शुरुवात में लिखते हैं कि हमारा भी ग्रंत पढ़ने का उद्देश दूसरों की निन्दा या दूसरों को नीचा गिराने के लिए नहीं होना चाहिए तो यह हमने च कि कुरुवन्स के विस्तार का इस यह महाभारत को हम इसलिए लिख रहे हैं तो उसी कुरुवन्स के विस्तार को इक अधिली टेवल यह मैं आपको नोट्स में मिल भी जाएगा उस Olis करके दिखा देता हूं तो ब्रह्मा जी देख़ा है इसमें स्क्रिन में एक मिनट एक रिष्णा तो ब्रह्मा जी के पुत्र हुए हैं कई पुत्र हुए हैं इसमें से एक हुए आत्री मुनि ये पुरुवन्स का जो राजाओं का नाम भी मैं इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि उसमें भी कुछ कारण है हर एक राजाओं के कहानी तो नहीं बता सकता लेकिन कुछ-कुछ राजाओं के मैं आपको कहानी बताता हूँ इयक तीन पूत्र उप्र है कश्यक ज़िए अंगे इंक नीकिति पूत्र हों के कि स्य आउटला सबढ़ते ईक बटाना चाहिता इक हुए एक हैंधी पाट्र हों एक हुए हैं चंद्र देव चंद्रदेव को लेते हैं मून मून से एक पुत्र हुआ जिसका वर्णन आप भागुत में भी पाऊगे बुद्ध करके हैं जैसे आपने जूते सास में पढ़ा होगा बुद्ध ग्रा होता है इधर आते हैं मरीची मरीची के पुत्र हुए है कस्यप मुनी कस्यप मुनी और इधर मैं एक और लिखता हूँ प्रचेतास प्रचेतास हुए हैं इनके पुत्र हुए है तक्ष के पुत्री हुई है आपके अधीती अधीती और कस्यप का विवा हुआ उनसे पुत्र हुए है सूर्य देव कई पुत्र हुए है उसमें से एक सूर्य देव के चर्चाम कर रहे है और यह चंद्रवन्स यह सूर्य वन्स ठीक है अब ये देखो, इस सूर्य वन्स में एक इला कड़के, जिसका नाम है सद्यूम नभी, इस इला और बुद्ध का समागम होता है, इला को श्राब भी मिलता है, कि वो छे मेना पुरुस्त, छे मेना इस्तरी रहेगी, क्यों रहेगी, ये भागवत में आपको बताया जाएगा, बुद्ध और इला का, जब ये स्तरी होती है, तब ये बुद्ध के साथ संग करती है, और बुद्ध और इला से पुत्र उत्पन होता है, पुरुरुवा, ये पुरुरुवा की भी कथा 11 स्कंद में आपको मिलेगी भागवत के, क्योंकि भागवत में आने वाला, इसलिए मैं आपको स्टोरी नहीं बता रहा हूं फिर भी अगर आपको जानने की च्छाओगे एंड में जब महांभारत कुछ भी आपको एंड में जब पूछना होगा कुछ आप पूछ सकते हो सब राजाओं का नाम नहीं लिख रहा हूं एक दो सब वैसे isn't महा त्थी याति महराज चाथेमेशन कोौन में सब्शाप देते हैं सुक्राचार वह हम देखेंगे सुक्राचार के होने के बाद उनका यौवन चला जाता है वो उनके पांच पुत्र होते हैं यदू पूरू तुवर्सू दुरूहू और अनू कोई सब अपने पत्र से कहते हैं कि मुझे कोई जवानी दे दो सब मना कर देते हैं यदू भी मना कर देते हैं क्योंकि यदू जानते मेरे यदू कुल में कौन आने वाला है अभवान आने वाले पुरू को राजा बना दिया जाता है पुरू के लगभख 15 पीड़ी के बाद 15 जेनरेशन के बाद महराज की होता क्या है एक बार दुस्यंत महराज अब यहां पर रुपते हैं क्योंकि यह बहुत इंपॉर्टेंट है राजा दुस्यंत और देखें जो भी स्टोरी रहेगा हर स्टोरी जो व्यासमुनी ने लिखा सिव श्टोरी सुनाने के लिए स्टोरी नहीं है इसके पीछे बहुत पीछे धर्म चिपाया है उस धर्म को हम चर्चा करेंगे दुस्यंत जो थें वो निकलें किसलिए राजा थें हंटिंग के लिए निकलें करते करते इतना आगे निकल गए उनका रद कि सारी उनकी सेना पीछे चिट गए ठक गए घंगोर जंगल में अभी कहाँ पानी और ये मिलेगा तो चलते चलते अकेले ही निकल पड़ें और दीखते हैं एक कुटिया आसरम कन्व मुनी की आसरम थी जा करके वहाँ पे देखते हैं तो सकुंतला करकी वहाँ पे कन्या होती है और उसकी कोई सहचरिया मतलब सहिलिया होती हैं कन्व और इसी वहाँ पे नहीं थें दुसियंत क्योंकि आतीती थें राज़ा भी थें उनका सद्धाव करने के लिए उनका वेल्कम करने के लिए क्या करती है सकुंतला उनको पैठाती है लेकिन इधर क्या हो जाता है दुस्यंत को बन में आजाता है उनके पति आ सकती सकुंतला की दूसीयंत जी सूचते हैं तो को पहले ये सोसल सिश्टम आप समझो सोसल कश्टम आप समझने का प्रयास करो यह उस समय की बात हो रही है जब लोगों का मन इतना पवित्र होता था दूसीयंत बोलते हैं कि मेरा मन सकुंतला में जा रहा है इसका अर्थ ये है कि वो स्त्री जो है सकुंतला वो रिसी कन्या होई ही नहीं सकती आपको कि आएसा क्यों प्रगुजी जो इसलिए क्योंकि दुस्यंत थै छत्रिय आई दूस्टर्य यह मैं कर्म और गुंड दोनों से बोला रहा हूं और कुंतला अगर ब्राम्मिढं है प्रमians कुंड से एक छत्रिये मैन एक ब्रामिन वोमेन से साधी नहीं कर सकता, क्यों नहीं कर सकता उसका कारण है प्रतिलों विवा कहते हैं क्यों आप कहते हैं सिंपल समय आपको लॉजिक बताता हूं यह साइको फिजिकल नीचर होता है सबोस करिये हजबेंड बहुत ही उसको सब चलता है गंदगी बन के वाइफ जो है उसको पूरा चाहिए होता है अगर हजबेंड रहेगा वाइफ क्लीन रहे रहना चाहती है तो दोनों में क्या होगा हमेशा मदवेद होगा ना ऐसे बहुत सारे साइको फिजिकल नीचर इसलिए हमारे वेतिक सास्थ उस साइको फिजिकल नीचर को रखते हुए साइकोलोजी को रखते हुए बहुत उसके कानण है तो मैं बैसा चाहिए चोटा सा उधान दिया तो इस कानण से ये प्रतिलों विवा होता जिससे की वन संकर होता इसलिए दुस्यंत कहते हैं होई नहीं सकता कि तुम कन्या नही हो सडिसी की पताओ कौन हो सकुंतला कहती है मैं वास्तों में मेनका की पुत्री हूँ कहते हैं स्टोरी बहुत लंबी है राजा विस्वामित्र पहले होते हैं वो कौसिक राजा होते हैं विस्वामित्र मुनी बनते हैं विस्वामित्र मुनी तफस्या करते हैं इंद्र की सि विश्वामित्र मुनी जो है मीनका से मीनका से अट्रैक्ट हो जाते हैं संग करते हैं और चुकि मेनका का बस उद्देश था उसका कि विश्वामित्र के तपस्या को भंग करना वो कहती है मैं तो जा रही हूं बच्ची को झोड़ करके सरी सी विश्वामित्र वो बच्ची को दे देते हैं और उसी में सकुंत्रा जिसको कण्वर्शी ले करके आ। यहां पर जब उत्युंतत महराज कहते हैं और तो वो कहती हैं कि चलो हम विवा और वव उसको यह कैसा विवा है तो साक्षी कौन होगा क्योंकि विवा में साक्षी होना चाहिए न तो दूसरा कंडीशन सकुंतला रखती है यह ध्यान रखेगा एक कंडीशन क्या हुआ संकुंतला ने कहा कि मेरे गर्व से जो संतान होगी जो पुत्र होगा उसको तुम्हें राजा कुमार बनाना पड़ेगा दूसरें करते हैं मैं रेडी हूं और यह पोल करके जो है अच्छा होता क्योंकि डिस्ट्रैक्ट हो जाता है ना संग जो होगा वह राजकुमार होगा यह चीज़ होगा तो इस चीज़ को जब अभी तो यह विवा करके दुस्यन कहते हैं मैं पूरे राज पाठ पूरे करने के बाद मतब कोई दिनों के बाद मैं तुमको लेने आऊँगा तुम घबराना नहीं और इस प्रकार से दुस्यन चले राते हैं इधर अब आप देखो यहाँ पर बहुत सुन्दर चीज़ सीखने को है ध्यान से सुनत कि शेयर करता हूं आपको तो मैं यह बता रहा था कि कृष्ण कृष्ण मैं आपको इस चीज के चर्चा कर रहा था कि यह श्लोक है जब कन्वर इसी वापस आते हैं आदी पर्वकां यह श्लोक है 26 कहते हैं क्योंकि अक्सर मन में प्रशन उड़ जाता है ना पिता के नक रहते हुए भी इस्तिरी विवा कर ली ऐसा क्या यह गलत है यह कृष्ण उड़ता है कन्वर इसी क्या कह रहे हैं आज तुमने मेरी अविलना करके जो एकार्थ में किसी पुरुष के साथ संबन स्थापित किया यह धर्म का नासक नहीं है क्योंकि हमारे अचार देखो आप उस चीज़ पे कहते हैं कि आठ प्रकार के विवा होते हैं उसमें से एक फुत है गंदर्व विवा आठ प्रकार के विवा मैं आपको नोट्स में दे दूंगा गंदर्व विवा जिसको आज के युव में लब मैरेज कह सकते हैं लब मैरेज कोई पाप नहीं है लेकिन हमारे अचार कहते हैं कि जैसे खीर होता है ना हर कोई रबडी डाइजेश्ट नहीं कर सकता है उसके लिए डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत हाई होना चाहिए लब मेरेज विवाद कि जैसा है अगर पचाने की ताकत नहीं रखती है तो अंडाइजेशन हो सकता है तो लब मैरेज कैसे क्या होता है सखुंतला इधर पुत्र को पुट्र देती है पुट्र बड़ा होता रहता है धीले धीले और दौसीं-साल बीज जाता है यहाँ पे कहते हैं कि बेटी को अपने माई के कहते न अपने घर में नहीं रहना चाहिए ज्यादा दिन क्यों कि खतरा होता है अगर पती के साथ ज्यादा समय नहीं बिताती है तो पर पूरुस के तरफ उसका ध्यान चला जाएगा इसलिए वो कहते हैं कि तुम को जाना चाहिए पर दुसे अन्द ने बोला था कि मैं पूरे सारे राजाओं को लिए करके आऊंगा आए नहीं क्यार कोई कारण हो अपने पुत्र को ले करके दुसे अन्द के राज महल में जाती है और कहते है कि मैं आपकी पत्नी हूं दुसे को कहते हैं सुनो है राजन मैं तुमसे स्रेष्ट हूं क्योंकि मैं अपसरा की कन्या हूं अपसरा मनुस्यों से उपर होते हैं पहला चीज़ लेकिन मैं नहीं करूंगी क्योंकि मैं पती व्रतास्तिरी हूं इससे हम क्या सीखते हैं इस स्लोग से इन चीजों निस्ता है जिसको हम कई पार सोचते हैं कि इस सरी अबला दिखाते हैं वे वेदों ने इसा नहीं है आप देखो सकुन्ता इतना पावर्फुल बोल सकते हैं और दुसियन भी क्यों ऐसे नहीं करते ना क्योंकि दुसियन तर राजा हैं वो कोई एक परिवार के सदसे नहीं है राजा अगर ऐसे कुछी स्तुरी को ले करके कहा देगा कि आहां तुम मेरी पत्नी हो वो जानते हैं लेकिन कल कोई कोई उठा दे से आपको ही अपना पती माना है यदि परमात्मा सक्षी हैं क्योंकि उस समय परमात्मा ही सक्षी थे तो फिर सारे देवी देवताद को बोलना चाहिए कि मैं आपकी पत्नी हूँ जिसी चण उसी समय क्या होता है कि आकास वानी होती और कहते हैं कि इस बालक का तुम भरन पोशन करोगे इसलिए उसका नाम भरत पड़ जाता है और दुस्यंत का पुत्रववा भरत और इस कहानी से व्यासमुनिक सिखाना चाहते थे परमात्मा का ज्यान कि परमात्मा को साक्षी ले करके जो दुस्यंत और मदुवा चाड़े जी बताते हैं इसलिए भरत महराज की वैनना आते हैं भरत महराज के जन्म के लगभग चार पीड़ी के बाद अगर हम देखें हैं चार पीड़ी के बाद ब्रहम हस्ती हुए जिनके लाम पर हस्तिना पुर पड़ेगा ये भरत माराज, इनके चार जनरेसन के बाद आते हैं हस्ती, और हस्ती के लगभग, अगर हम देखें, तो अजामीर, इनका पुत्र हुए अजामीर, अजामीर के भरत माराज को अगर एक नमबर दें, तो उसके बाद लगभग आठवा वंसज होते हैं, इसी में कुरुवंस, जिनके नापे कुरुक्षेत्र या पूरा कुरुवंस ही हम कहते हैं, ये आठवा जनरेसन है, ये अजामीर के तरफ हम क्यों मुरेत हैं, क्योंकि अजामीर के तरफ से ही एक वंसज निकलेगा पंचान जिसमें आते हैं आपके दिलपत महराज लोग, आगे बढ़ते हैं, कुरुवंस के लगभग, अब यहां से चलते हैं, एक पहला जनरेसन अगर भरत महराज को लिए, तो लगभग के इसी कुरुव डैनेस्टी में 20 जनरेसन के बाद, यानि 20 जनरेसन के बाद आते हैं, प्र प्रतीब महराज के बारे में क्या खानी हैं, सुन लिजिए, और क्यों हैं, इसके पीठे बैग्राउन भी है, प्रतीब महराज करके जो राजा हुएं, वो राजा की कोई संतान नहीं थी, स्तिरी तो थी, पर संतान नहीं हुआ, तो पहले के लोग, जब कुछ नहीं होता त तपस्या करने चले जाते हैं, हरिद्वार गये हैं, तपस्या करने के लिए, जब तपस्या करने के लिए हरिद्वार निकले, और वहां पर तपस्या बैठ करके, गंगा के किनारे बैठ करके तपस्या कर रहे होते हैं, अचानक से एक दिवी आती है, और जा करके उनके से विवा कडिये थीन कानण देते हैं प्रतीप हम विवा क्यों नहीं कर सकते पहला चीज्ज़ आप पराइस तरहियो मैं आपके बारे में नहीं जानता हूं दूसरा चीज्ज आप काम के वेश्णा से आयए Yohim काम की सिर्फ छत्राणी से और या तो फिर प्रामन से कर नहीं सकता तो उनको लगा कहीं है कहां कौन जीसी है कहीं कोई जीसी करना तो नहीं हो इसलिए उन्होंने मना कर दिया तीसरा चीज प्रमुक कार्ण रूले है क्योंकि तुम मेरे राइट थाई में बैठी हो राइट थाई जो होता है वो पुत्र पुत्री या पुत्री वधू के लिए होता है वो स्तिरी के लिए नहीं होता है क्योंकि तुम यहां पर आकर के बैठी हो इसलिए मैं तुमको तो इसके पीछ है वो भी हम बताएंगे गंगा बोलती है ठीक है अगर मैं आपकी पुत्र वदू हो गई हूं तो अपने अंतिम पुत्र अपने अंतिम पुत्र सांतनू से मेरा विवा कराईएगा अब इतना ये नम्मा स्टोरी क्यों बनाया कारण में बताता हूं कारण क्या है कि जब एक समय इंदर की सभा में राजा महाभीसक जो की बहुत तपस्या यग्य करने के बाद वो देव लोग को प्राथ हुएं तो द झाल होते हैं सभी देवी देवताओं का मेंटिंग चल रहा होता है इसी तरी के पुछ हवा बहेति गंगा का कुकि नीचे रुखा लेतें ब्रह्मा जी देखते हैं महाभीसक टकाटक देखने हैं गंगा जी को अब वो क्यों देखने हैं उसका भी कारण है महाभीसक इसलिए देखते हैं क्योंकि वो पिछले जन्म में वनून थे हमारे मदवचार कहते हैं वनून की पत्नी गंगा है अपनी पत्नी को देखने में क्य गलती है लेकिं तूकि वो अभी राजा थे इसलिए प्रमाजी ने श्राप दे लिया आपको जन्म लेना पड़ेगा मनुस्य लोग में यह सुन करके महराज जो कहते हैं राजा महाभी सब कहते हैं कि मैं कहां जन्म लूँ तो कहते हैं आप इसी कुरूवंस में प्रतीप के प पड़ेगा उदर से आठ पुत्र आते हैं आठ वसू आते हैं तरही तरही कर रहे होते हैं कहते हैं आठों वसू कहते हैं कि गंगा महिया अब आप तो सबकी महिया हो हमारी वी रच्छा करो कहते हैं क्या हुआ हुआ तो उसमें से सबसे छोटा जो वसू होता है त्यों वहाँ पे कांधिनु गाय है उस गाय का दूद पीने से कोई भी व्यक्ति कभी भी रोगी होई नहीं सकता तो इसकी पत्नी को जो वसु की पत्नी थी दौक वसु की पत्नी उसको मन किया कि अपनी जो सहेली है जो मनुस्य लोग में रती उसको निरोग रखो तो वह अपने पत हैं देवता हाइयर पोजी संथ अог dB बहुत हाइयर होते हैं हम इनका बहुत ह가요 को इसी मुनियों से भी बहुत उपर आहिं लेकिं कुकि उन्होंने अपराइब कर दिया और यह जो व्क थे यह सराद सकते थे उन्होंने अपने बर्वत तपस्या से करते वे जो समनर करके भगवान णों किसी को भी उन्हुन के मुख से निकाला कि आठो जो हैं वह मनुस्थ से लोग में सभी आए पता करें माफी मांगे वसिष जी रिसी हैं कहें ठीक है सातों को कह दिये तुम लोग मनुस्य से लोग से निकल जाओ गए हम लोग कितना घमंड करते हैं कि मनुस्य से जीवन बहुत ही दूलब है उसको कृष्ण के लिए उपयोग मिलाना चाहिए नहीं उपयोग करते हैं तो इसका कोई आदर नहीं करते हैं हमारे रिसी गण या मंतव की देवी देवता क्यों आदर नहीं करते हैं यह मर्त लोग में कुछ नहीं रखा है इतना भो कि ठीक है हम क्या करें सातों को ने का तुलन निकल जोगे पर आठवा ने बहुत बढ़ा प्राथ किया यह आठवा क्या रहेगा यह मर्त लोग में बहुत सालों तक रहेगा और इसमें अपनी पत्नी के लिए कि यहीं पत्नी इसकी कानल बढ़ेंगी मृत्यु का कौन होती ह तो यह आठो कहते हैं कि अभी हम किसी के घर्त मैं से जन्मन में नहीं लिना चाते हैं घंगा मिया को कहते हैं आप हमारी माता पुनौ रही अच्छा चीज जो कि महाराज अभी से अब सब्सक्राइं थे और उनकी वज़ए से मेरी वज़ए से उनको मनुस्य लोग में जाना पड़ा कते ठीक हमें जाओंगे अब उन्हों ने इसलिए पूरा स्टोरी बनाया किसने गंगा मिया ने प्रतीप के जाकर के पाई जांगे बढ़े अब प्रश्ण कर सकते हो प्रभु जी यह डिरेक् क्या है अम तो कोई धर्म पानने करते हैं लेकिन देवी देवताओं का दो-तीन धर्म होता है पहला धर्म होता है जब वह इस मर्थ लोग में आते नहीं है आते हैं तो कुछ कारण वस्याते पर पस के लिए दूसरा चीज रिवील अपना नहीं करते हैं डिविनीटी और रि क्यू कि उनको पता त्तीव राजा बहुत धर्म सी्यूगत हैं कभी इसलिए क्या कहती हैं इसलिए अमारे जो ए 7 गंगा कहती है प्रतीब को, कि आप एक काम करना, आप अपने पुत्र को बोलना, कि जब कोई उससे कन्या मिलने आएगी, या किसी कन्या के प्रतीब उसका प्रेम बढ़ेगा, तो उसके भिना सारे सर्तों को मानते वे उससे विवा कर लें, प्रतीब ने का ठीक, प्रतीब वापस जाते हैं, इदर गंगा वापस जाती है, प्रतीब जब वाणा प्रस लेने लगते हैं, तो अपने पुत्र सांतनु को बलाते हैं, तीन पुत्रों होते हैं, बहलिक, सांतनु और देवापी, देवापी, चूर्की, देखो कितने, कभी-कभी राजा के घर में भी डिसी पैदा हो जाता उनका इच्छा नहीं था राज करने का, और थ्वाजा स्कीन डिसीज भी था, उन्होंने छोड़ दिया भगवाण नारयान की तपस्या की, भगवाण नारयान ने कहा, ये जो कल्युक खतम होगा, आगला जो सत्यूग इस्टार्ट होने वाला है, वो सत्यूग उनी से स्ट निकल जाते हैं प्रतीव और कहते हैं सुनो बेटा किसी दिन तुमसे कोई देवी कन्या कुछ मिले उसके बिना सर्थ उसके सारे सर्थों को मानते हुए बिना उससे पूछे कौन हो तुम विवा कर लेना मेरा बस इतना आगरा है पेटा की बात को मान करके सांतनु चल देते है एक दिन की बात होती है एक दिन की बात होती है जिसके मन को सांत करते हैं कईसे को भी अगर तच कर देते थे तो वो युवन मतल्सकीज सांतनु अगरा हो हो उसे साथ से विवा का बात करते हैं वह तो गंगा उसी के लिए आई तो थीक है कि विवार करोंगे वह को हैं वागम करते हैं एंग साल के बाद एक पुत्र होता है गंगा लियाजा करके उसको निदीम डुबो क्योंकि इन्होंने प्रण लिया था मैं कुछ नहीं बोलूंगा ऐसे दो ती चार पांच छे साथ हरा आदमी का मेल्टिंग पॉइंट होता है कहीं ना कहीं जा करके और निकली जाएगा आठ्वा जब होता है तो हाथ रोप लेते हैं कते ऐसा नहीं पताओ यह क्यों वां क्यो यह आठो जो है वसू है इनको श्राप मिला था सातों वापस चले जाते यह आठों बच गया महाँ पे महराज सांतुने देखी कितने विद्वान थे हम अपने गुरुकुल जैसे हमने स्टार्ट किया हमारा गुरुकुल करने का परपजी यह कि बच्चों को अच्छे से कल नहीं वेदिक काल में आप देखोगे जिस समय प्रेम की बात होती थी छह साल के बच्चे को प्रेम देना चाहिए उसको गुरू के रहां पिलतो उस देववरत् को किसने पढ़ाया प्रिहस्पती ने किसने वसeur ने सुकराचार ने सारे रिसी मूणियों से उन्होंने पड़कर आये किzent आगे बढ़ाते हैं विशत संथ君 यर्ब डेववरत् वापस आते हैं उनको राजकुमार बना देते हैं इदर एक दिन की बात है सत्यवती नाव से लोगों को पार कराती थी ऐसा नहीं है कि इस तरी हो करके कुछ कारे कुछ घर का खर्चा नहीं चल लगत है तो इसलिए वो काम करने लगे सत्यवती नहीं वो ये सोच रहे थी कि कोई नाविक रिसिमुनी होंगे और उनको पार कराने से मेरा उधार होगा तो एक दिर राजा संतनु को पार करा रहे थी सत्वत्ती के परति उनका आकरसन हो जाता है जाके अरके दासराज उसके पिता से बोलते हैं कि मुझे आपकी पुत्री चाहिए दासराज ने सर्थ रख दिया नहीं हो सकता आच्छा तो क्या सर्थ है सर्थ ये है कि मेरी पुत्री का पेटा ही राज कुमार बनेगा देखो उस दिन भी दूसियन्द को भी बोली थी क्या नाम है सकुंतला लेकिन दूसियन्द को जब बोली थी सकुंतला तो दूसियन्द एगरी हो गयते हैं तो इसलिए relationship में rules जो होते हैं वो we set rules दोनों का सब को मिल करके rules बनाना चाहिए rules बनाना गलत नहीं है लेकिन सब आकर करके rules बनाते तो relationship अच्छा हो बैता है नहीं तो सिब मैं rules बनाऊंगा और आप follow करोगे तो कहीं ना कहीं टकराओ आएगा हुआ क्या राजा सांतुनों ने का नहीं मैं अपने पुत्र देवरत को राजा बना चुका हूँ लेकिन चुकि सत्यवति के पती इतने आकर्शन थे वो छोड़ने पा रहेते attachment जल्दी जाता नहीं है राजा सांतुनों ने फिर राजा सांतुनों को देख करके उनके पुत्र देवरत को बड़ा दुख हुआ गए दासराज के पास कहें दासराज क्या बात है कहते तुम्हारी पिता जो हैं वो मेरे फुत्री से विवाह करना चाहते पर मैं नहीं करने दूंगा क्यों नहीं करने दोगे क्योंकि मैं चाहता हूं मेरी पुत्री का बेटा राजा बने तो इसमें क्या दिक्कत है बना दो राजा मैं राजा नहीं बनूंगा कहते ने तुम अगर राजा नहीं बनोगे लेकिन तुम्हारा कल होने वाला पुत्र तो कह सकता है कि मुझे राजा बनना है उसी समय देव और उड़त ने भीष्म पठिक दिया ले लिए कहां कि मैं आकास को वायु को सब को वचन दे करके कहता हूं कि मैं आज यूँआ ब्रह्म चरे का पालन करूंगा अब आपकोगे इतना बड़ा वचन के अनसा था। इसे मोनी तब प्रह्मचरे पालन किये नहीं। किसी छट्रिय को राजा को राजकुमार को प्रह्मचरे पालन करना, बहुत मुश्टिल होता इतना असान नहीं है। और उन्होंने वो पालन किया इसलिव का नाम वहां से पढ़ गया, देवरत्य से भीस्म। भीसम जब वापस आएं सत्यवती का विवा सांतनू से हो जाता है सांतनू को दो पत्र होते हैं विचित्रवीर चित्रगंद चित्रगंद एक यक्ष्र का भी नाम चित्रगंद होता है उससे क्या होता है लड़ाई हो जाते हैं कि आड़े नाम के उपर आइडेंटिटी क्रैस उसमें चितगंद मारे जाते हैं विचितवीर ये राजा बनते हैं विचितवीर के लिए कासी की कन्या को लेने के लिए जाते हैं कासी की कन्या, अंबीका, अंबालिका और अंबा, तीनों का अपढ़ाण करके लाते हैं और विवा करने के लिए रखते हैं इनके विचित्रवीर के लिए पर चुकि होता क्या है अंबा जो होती है वो कहती है कि मैं तो साल अराज से विवा करती हूँ अंबा चली जाती है साल अराज के पास और इधर अंबिकाम वालिका का विवा कर देते हैं किस से विचित्रवीर से विच्चित्र वीर अंभीकामालिका के साथ विवा करने के बाद संख करते हैं एक तरव भीश में पितामा है जिन्हों ने कहा कि मैं तो आज जीवन प्रमचरे पालन करूंगा कोई संतान दिये भी गए विचित्र भी मर चुके हैं अब कहां से संतान होगा क्या होगा यह हम कल देखेंगे क्या करना चाहिए और वह अंबा का क्या हुआ उस अंबा के स्टोरी के पीछे क्या रहास है वह हम कल देखेंगे कि कुश्चन कोई कमेंट कि यह सब्सक्राइब है अब कर दो दो नहीं जानता हूं इसनी मैंने स्पीड में कर दिया क्या था है शांतनु के जो पुत्र हुए देवरत उसके बात का जो थोड़ा मिस हो गया जो आपने वो जो बताए जिनकी मेरे जुई यह अंबेका क्या हुआ देवरत जो भीष्म हो गया सांतनु का विवा हुआ सत्यवती से सत्यवती के विवा से उनको दो पुत्र हुआ चित्रांगद और विचित्रवी सांतनु मर्ने से पहले अपने पुत्र के उपर इतना प्रसंद हो गए थे इसलिए उन्होंने उसको इच्छामृत्यू का वर्धान दिया भीष्म को इच्छामृत्यू का वर्धान देने वाले सांतनु है कोई देवी कि मैं अपने पुत्र के प्रति ने तो को रिप्रेजेंट करते हुए मैं जाता हूं गये भीसमदेव से कौन लड़ेगा मैं पर नहीं बता चुका परसुराम जिनके गुरू है वसिष्ट जिनके गुरू है जिनके गुरू प्रिविदस्पति हैं सुक्राचार हैं इतने महान है भीसमदेव इसलिए तो पुरा एक सांती पर्व उन्हीं के उपर डेटिकेट रहेगा भीसमदेव तीनों कन्या को उठाकर करके लिए आते कोई लड़ने नहीं आता है कौन लड़ेगा भीसमदेव से जिस भीसमदेव ने परसुराम को हरा दिया देखेंगे वो कल तो यह से लिए भीसमदेव जब लेकर करके आते हैं लेकिन भीसमदेव महान करक्टर हैं अंबा ने कह दिया कि मैं तो विवाः प्रेम करती हैं सालराज से अंबा को कहते हैं ठीक है तुम चले जाओ अपने मन से नहीं रीसमदेव को पूचा मैं आपको वो नोट्स भी दे अब कोई संतान ने पुरूवन सब्सक्राइब अब कॉरूवन सको संतान देगा यहां पर हम कल देखेंगे अब अब को कुछन है कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब कि आपने कहा कि रिशी थे ब्राह्मन नहीं हो सकता है मैंने यह बोला था च्छत्रिय अगर मैं है पुरूस अगर च्छत्रिय है ब्राह्मन उच्पोटी की है ऐसे च्छत्रिय मालिजे पुरूस अगर वैस से है गुन और कर्मन से मैं बता रहा हूं साइको यह सोसल सिश्टम थोसा समयना पड़ेगा यह विदिक काल सोसल उसको हमें देखना पड़ेगा साइको फीजिकल नेचर से तो हाइयर कास्ट इन दे सेंस कॉंशनेस वाइस उससे पुरूस विवान नहीं कर सकता है इस तरी को या तो पुरूस के उसी वर्ण का होना चाहिए या उससे लोर वर्ण का क्यों ऐसा यह वर्ण संकर होता है क्यो उसका पुरूस जो है पती वो 20 होना चाहिए 20 होना चाहिए यह साइकोलोजी है एक्सेप्शनल होते हैं लेकिन एक्सेप्शनल की बात नहीं कर रहा हूं रियालिटी पर हम जीते हैं तो यह चीज होता है तो इस कार्णर से हमारे वेदी गरंत यह सब आदिकों के मतलब है कि तुम तो देवरिश होई नहीं सकते हैं तो होता है इतना मन लोगों का सुध होता था उच्छिस्तर होता था कि ऐसा परतिलों विवा के लिए सोची नहीं सकते तो वह समय का वेदेकाल के इसलिए वोल इतने महान राजा है ठीक है प्रगुफ यह आपका कहने का मतलब यह है अगर है इसकी माताजी है तो शब्रिया शुनिजे साथ विवाव नहीं कर सकते यहीं है ना और पुरुस से 20 अगर माताजी है ठीक है ना जिस पुरुस से वह विवाव में डिक्कत आती है अगर कोई अट्राक्ट मतलब अपने वेदिक समय का रहे जो इसे हुए ना प्रभुजी उसमें अगर लिया जाए मुझे अभी तो याद नहीं आ रहा है जोग गलत तडिके साथ्ट्राइग हम यह नियुकर पर दूसियंत महराज तो कोई असाधन नहीं नहीं है कौन से वन्स में आ रहे पूरा थुझा अपरुद्र हुआ और यह क्या वक्ते ब्रह्माजी से महाभात में नाम दिया दूसंद्र महराज का तो एक रहेक्टर इसान करके हैं प्रभू हाँ प्रभू हरे किश्णा इसान प्रभू इसे प्रभू हरे किश्णा प्रभू जी मेरा सवाल भीश्ण पितामा जी के उपर है जैसे कि आपने बताया जब वो देव रत थे वो देव लोक में गए थे शुक्र अचार्या जी से और उन सबसे उनने ज्यान लिया सब उनी से वो पढ़के आए उसके बाद भी दो कोशन होंगे मेरे उनके एक तो जब उनने अपरन किया मभा लिका का तो वो क्या अपरन करना कोई अच्छी बात है जैसे कि वो धर्म उस टाइम था ना इसलिए किया था प्रभू वो राक्षस विवा होता है राक्षस विवा जैसे ब्रह्मु किष्णा ने रुकमनी को अपरण किया था रुकमनी का अपरण करने के बाद उन्होंने विवा किया तो यह राक्षस विवा खत्रिये के लिए ला करने करके सबके सामने लेकर के निकले थे यह सबके सामने राजा की तरह यह जी दूसरा है जी जैसे कि वो काफी बड़ी परसनालिटी थे वहां से देवलोग से गंगा जी के थे तो द्रोपति के टाइम पे उनोंने कुछ आपजेक्ट नहीं किया वह आगे देखेंगे प्रभु तो नहीं होते थे तो यह पूत्र यह पूतर यह जो नहीं होते थे कि हैं और कि कैन शन्दानीस संबसे बड़ा होता है कि अच्छा संथान पाने के लिए धर्म होना बहुत जरूरी होता है अब आप कोगे प्रभु जी हम तो आजकाल कुछ भी कर सकते हैं छासन रहिए तो और महां नहीं है भाग होना था टेंख के न नहीं है अब वो पुत्र बहु पुतर हो. आप नहीं दे रहा हुआ मैं बता रहा हुआ कि अब वो पुत्र संतान होने के पाथ होगा वालोग नहीं करते हैं महामाभरत जो है मैं धर्म करना सिखाता है अलग अलग प्रकार के धर्म करना सीखना चाहिए वो ये मत सोचे कि हम भगवान को चकमा दे करके निकल जेंगे बहुत सब्लाइनम ठीक नघ्राइप ये प्रवाइप इधाश्न हरे खुरिछन को बुलीए अग्यों कि अरे क्रिष्ना को प्रवबुअ प्रभुजी यह आपने बताया च्छत्रिय जो है यह तो च्छत्रिय से शादी करेंगे या फिर ब्रह्मन से नहीं करेंगे यह तो क्या यह आज के कल्यूग में भी क्या यह इंप्लिमेंट होता है क्या प्रभुजी साइको फिजिकल नेचर चेक करते हैं। वाइप माली जब हुट जोटा मेरा नीचर यह तो नोग जोग चलता रहता है कभी-कभी लोगों को लगता है दिक्कत यहाँ पे चुटा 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 बहुत बढ़ा चीज नहीं लेकिन साइको फिजिकल नहीं चुटा उसको लगी नहीं रहे ऐसे वे एकमित्र था जब तो इतना दिक्कत क्या है तो नेचर होता है साइको फिजिकल नेचर उसको देखना पड़ता है इस न तो इस ते मतलब अलो पर बुझी अगर जो एसा वर्ण संक्रन अगर ऐसा तो क्या मतलब जनरेशन जो आती है वह गलत है तो फैल जो रिलेशन सी में बहुत टक्रा होता है दूसरे उसका वन संक्रत पुत्र जैसा उत्पन होता है मतलकि दार्मिक क्योंकि वह बीजी हैना वह गलत है न वहीं पने जो पहले वाले वाड़ पे बताया था यह जो भरत जी के बाद में जो आयते राजा यह कुन थे भरत जी के चार जनरेशन बाद हस्ती आयते हस्तिना पुर्जिंग के नाम पड़ा और वो जो हस्तिना के बाद में जो राजा आयते दो अजामिल से एक यह पांडु नरेश जो थे यह पंचाल पंचाल यह तो भाईवाई वह ना फिर तो उसे साथ यह बहुत दूर बहुत दूर का है बहुत दूर का रिस्ता है यह दस जनरेशन है आप मैं समझ गया आप क्या बुनना चारे कि यहां से दूरुपद आएंगे सब्सक्राइब दूर है तो आप देखोंगे हर कोई भाई भेहनी है क्योंकि सारा जो है पूरु यहीं पूरा पूरे विश्व को फैलाए हुए महाबारता पड़ोंगे तो ग्रीक जो अमेरिकन यह सारा ची सारे के सारे कहां से सब्सक्राइब पूरा वो जो पांच बेटे वेत्ना यायाती आथा यहाती कि मैंने बताएं है तुरु अनसे है पूरा विश्व में जंजंक्राइन पांचों को नैंगर दिए किसी को कुछ्व को सब्सक्राइब के लिए कि अच्छा प्रश्ण है इसका उत्तर हम कर देंगे माता जी का प्रश्ण है कि जब विहाब पे गए थे है रिप्रेजेंटेटिव हो करके कौन हमारे विश्मपितामा विचितरवीर के लिए तो दूसरी स्तरी को टच तो करना नहीं चाहिए था अब आपने अगर टच कर लिया है तो फिर आप मुझसे विवा क्यों नहीं कर रहे हैं वह अंबा का स्टूरी हम कल देखने वाले हैं क चलेगा यहां पर रुकते हैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हरे क्रिश्ना क्रंत्रा श्री महा भारत की जैश्री प्रभुपाद की